प्रदीब आपका स्वागत्व करता हूँ आपके अपनी चैनल प्रदीफ फिसिक्स प्लानेक्ट में तो आज आपके लॉज आप मोशन के प्रदीफ लेक्षर में और लास्ट लेक्षर जो लोगों ने देखा तो पड़ा पर सजा करके पिछला लेक्षर देखेंगे ताकि चीजे आपके लिए तुभी आसानी से क्लियर हो पाईगी देखे बच्चों यह है आपका फ्रिक्शन और फ्रिक्शन का यह फार्द्वा ल करता है लोटनिक आपका इजी था आज हम बात करने वाले हैं कि आपके घर्षन कोड से क्या मतलब है घर्षन कोड इसको हम लोग कहते हैं एंगल अफ्रिक्शन कोड इसको समझने की कुईस करते हैं तो मेरे पास एक कोई सिटम है कोई ब्लॉक है यह ब्लॉक मैंने रखता है हुआ है यह ब्लॉक यहां पर सर्फेस पर रख दिया तो नीचे की और क्या दिख रहा है आपको नीचे की और आपको दिख रहा होगा अगर अगर आपने यहां पर जैसे ही कोई इसको फोर्स अप्रिक्शन लगना भी स्टार्ट हो गया लग्या यह इजा फोर्स अप्रिक्शन आप देख रहे हो यह बेसिकली वस्तू कुस्त हाई बनाया रखने के लिए चलूरत हुआ हो तो सिमान इस्टार्टिक गए वस्त स्टाइट करने वाले स्टाइट करने वाले तो पीशे और के रूप में दिखाई रहा है वह संपर्कतल के समांतर और नॉर्मल उपर इन दोनों का पर्णामी होगा यह है इसका पर्णामी रिजल्टेंट इसका नॉर्मल का अभिनम्प देख्रिया का और सिमार्ट स्थाइटिक गर्फरबन के अवस्ता में इस वाले बल और इस वाले बल जो कि एक उसरे के साथ कितने एंगल बनाते हैं नाइट इस तो यह दोन का पर्णामी पी पर्णामी पी तथा अभिलम प्रतिक्रिया थीटा अभिलम प्रतिक्रिया थीटा के जो दिखाई दे रही है अभिलम प्रतिक्रिया एन और पी के बीच बना हुआ कोड अभिलम प्रतिक्रिया एन और पी के बीच बना हुआ कोड घर्षण कोड बास समझ आ सिमात इस्थातिक घर्षण बल की अवस्था में सिमात इस्थातिक घर्षण बल की अवस्था में सिमात इस्थातिक घर्षण बल की अवस्थातिक घर्षण बल तथा अभिलंब प्रतिक्रिया आप एन के पायणामी पायणामी फीम अभिलंब प्रतिक्रिया के मध्य बना अभिलंब कोड़ है घर्षन पूलगय है अ गर्षन कोड़ कहलाता है इसे थीटर से रिखाते है तो यह से ये थीटा और साफॉर्मूला का ला निकाला हुआ तो कैसे निकालेगी यह प्रिजल करता है तो एक से प्रस्टर निकालने है तो पर यह वाक्क़ शाइट बीचिए हुआर इस टीटा निकालना हो तो यह वाली पुझा लंब आदा यह एंपो रिप्रज़न ने अक्ता है यह समानतर इसके एपेश कुर्य प्रज़न करेगा ठीक है फॉट्र चित्र से अगर मुझे टीटा निकालना है इसके सामने लंग और लंग के बगरवाला आधार और यहां प्रतिक्रिया एन को बच्छों से कैंसिल कर लीजिए मतलब कि आपका जो घर्षण कोड है वो घर्षण गुडांग से निधायत होता है तो घर्षण कोड कैसा होना चाहिए फर्मुला क्लियर है इससे रुलेटेट तुस कोश्चन आपको मिलने वाले हैं बात करेंगे उसके वाले में नेक्स है आपका विराम एड़ कि विरांपोड यह विरांपोड देखने को कहा ज़लता है कैने जगों पर अब देखिएगा विरांपोड को अलफा से दिखाए जाता है तो विरांपोड होता क्या यह संचें अगर किसी ब्लॉक को मत गुट्के को इसी रॉफ सर्फेस पर यहां पर आनत तल कर्ज का अलफा और यह ब्लॉग जो आपने रखा हुआ है रख इंक्लाइं पर यह रख इंक्लाइं पर जो इसका वेट होगा वह उड़ाता नीचे की और पहले जैसा ही लगेगा और साइड आपको यादो कि मैंने बता रखा था कि प्रतिक्रिया होती है वह उर्दवार भर हमेशा पंटेक्ट सर्फिस के लंबत लगेगी और उपर लगेगी आपको यह भी मैंने बता रखा था कि आपका एंजी वर्टिकली जरूर लगा है लेकिन यह ब्लॉग यहां से आ बनता था साइड आपको यादो कि वहीं एंड के ऑपोजिट लाइन के साथ भी बनता था एंड के साथ एंजी के बीच में बन रहा है तो यहां पर आपको एंजी एंगल के साथ मिल गया और यहीं अपकोंपोनेंट में ब्रेक होगा कि खुद एक्टिव नहीं होते हैं उनक आप इसी के दूसरी ओर यहां पर 90 डिग्री पर एक और कॉंपोनेंट काम करेगा जिसका नाम होगा एंजी साइन अलफा हो गया यह साइन अलफा काम कर रहा है अगर इस ब्लॉक के विराम की बात की जाए तो यह ब्लॉक विराम में कैसे होगा जब जब इस पर लगने वाल घर्षनबर इसको बैलेंस कर लेगा तभी तभी यह पॉसिविली रिस्क में आ सकता है ओके बढ़िया तो आई चेक करते हैं कि कौन किसको बैलेंस अब कैसे करेगा अगर यह सिस्टम इसको लेकि नीचे जाना चाहता है तो गर्षनबल गर्षनबल की दिशा का होनी सब्सक्राइब की गति के विप्रेश दिशा में आपको याद होगा तो यहां पर किसी कि खुर्दूरे कि अल्फा पॉड़ पर जोकें कि जोकें कि आनक कि तलपर कोई कि एंग दर्माइब का कि भुटका रख दिया जाता है कि जाता है कि जहां कि संतुरं की स्थिती में कि संतुरं की कि स्थिती में कि गुटकें पर भिन भिन बल एवं धर्षन बल कारे करते हैं कारे करता है कि अधर अच्छा अधर यह दिकांगा यहाँ पर समय करने किक सकते हैं ठाध्ण और क्या लिख सकते हैं यहाँ पर Fs किस को भारेंगर रहा हैं मैं पर सकते हैं यहां से हम क्या कर सकते हैं हम 2 को एक सब्सक्राइद कर देंक एंधी प्रण付 इसको इस से डिवाइट करेंगे तो fs upon n और यहां पर आपका mg mg कर जाएगा और आएगा sin alpha upon cos alpha यह हो जाएगा 10 alpha is equal to इसको आप लिख सकते हैं mu s और साथ में n upon में क्या लिख सकते हैं यह कैंसे हुआ यहां से आप इसको लिख सकते हैं 10 alpha is equal to mu s बास समझेगा यहीं सिमानी स्काथिक गर्ण कोई बताता है जहां पर alpha यह वो आनकतल का जुगाव है जिस पर ब्लॉक गती नहीं करता तो याज रखेंगा यहां पर क्या लिख सकते हैं इसके बाद जहां अलफा अलफा गुट के के ये तल पर विराम कोड विराम आनकतल ज्यां दिजागा आनकतल विराम कोड क्या लागा अब विराम कोड का फॉन्मूला 10 अलफा इस एकल टू मुवर्स मुवर्स क्या है आपके गुट के और इस आनकतल के बीच में इस तल की प्रक्रती जो की घरशन गुडां को जन्मे देती है तो विराम कोड की परिवास अगर आप से पूछे तो आप कहोगे कि आनकतल का प्रक्रत करें सब्सक्राइब तो विराम कोड बेसिकली आपकी घरशन कोड के एक्विवैलेंट को सकता है क्योंकि मूइस दोनों में होते हैं तो आपके 36 तल पर जो गया होता है को आना तक पर विराम कोड के बराबर होगा आपको यह बाते क्लियर हो गई होगी तो और जानेंगे हम लोग कि इस से रिलेटर एक्जेपल कर सकते हैं तब तक लिए पाख्या लेखिए ज़नेवाद